हजारों वर्ष पहले एक समय था जब इस धरती पर सर्वत्र हिंदू धर्म का राज हुआ करता था और आज का एक वर्तमान समय है जब भारत में ही नहीं अपितु भारत के बाहर भी सनातन धर्म अपनी चमक पुनः प्राप्त कर रहा है। नमस्कार मित्रों, Indian SRJ पर आप सभी का स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने वीडियोस के माध्यम से आपको भारतवर्ष में संचालित विकास परियोजनाओं तथा धार्मिक स्थलों पर हो रहे विकास कार्यों की महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। इसी क्रम में आज हम आपको भारत के बाहर आज के एक मुस्लिम देश में बन रहे पहले हिंदू मंदिर की जानकारी देने वाले हैं, जिसमें कि आप जानेंगे निर्माणाधीन मंदिर का वास्तविक स्थान, मंदिर की लागत की जानकारी, मंदिर निर्माण के काल चक्र की जानकारी, निर्माणाधीन मंदिर की विशेषताएं, मंदिर का निर्माण कौन कर एवं करवा रहा है, इस मंदिर के निर्माण में पीएम नरेंद्र मोदी की क्या है भूमिका, तथा जानेंगे हिंदू मंदिर के निर्माण कार्य की वर्तमान परिस्थिति। तो मित्रों, यह सभी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। मित्रों, वीडियो में आगे दी जाने वाली जानकारी यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें तथा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे मनोबल में वृद्धि करें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। संयुक्त अरब अमीरात अथवा कहें तो यूएई, नाम तो आपने सुना ही होगा। यूएई की राजधानी है Abu dhabi और यहीं पर बन रहा है Abu dhabi का पहला हिंदू मंदिर तथा इस मुस्लिम देश में बन रहे हिंदू मंदिर को लेकर विश्व भर में चर्चा है। बता दें कि यूएई मुस्लिम देश है। यहाँ की भाषा अरबी है। यहाँ की जनसंख्या 2018 के अनुसार 96,30,000 है। इसमें से लगभग 15 लाख जनसंख्या Abu dhabi में रहती है। यह यूएई का दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर है। बता दें कि वर्ष 2019 में Abu dhabi ने ऐतिहासिक निर्णय लेते हुए अरबी और अंग्रेजी के पश्चात हिंदी को अपने न्यायालयों में तीसरी आधिकारिक भाषा के रूप में सम्मिलित किया था। अमीरात में भारतीयों की संख्या 26 लाख से अधिक हो चुकी है, अर्थात यह कुल जनसंख्या का 30% है। यह अमीरात का सबसे बड़ा प्रवासी समुदाय कहा जाता है। यूएई की संक्षिप्त जानकारी देने के पश्चात आपको हम यहाँ पर बन रहे हिंदू मंदिर के काल चक्र की जानकारी के लिए बता दें कि संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी Abu dhabi में जो हिंदू मंदिर का निर्माण किया जा रहा है, यह पत्थरों से निर्मित यूएई का पहला पारंपरिक मंदिर होगा। बता दें कि वर्ष 2015 में जब पहली बार पीएम नरेंद्र मोदी यूएई गए थे, तभी से लेकर दोनों देशों के संबंध और प्रगाढ़ हुए हैं तथा वहां पर एक मंदिर स्थापित करने का विषय भी उठा था और वहां के शासक ने इस पर ध्यान देने की बात कही थी। तथा फरवरी वर्ष 2018 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पुनः संयुक्त अरब अमीरात के 2 दिवसीय दौरे पर गए थे, तभी पीएम मोदी ने Abu dhabi के पहले हिंदू मंदिर की आधारशिला रखी थी। अर्थात Abu dhabi के पहले हिंदू मंदिर की नींव वर्ष 2018 में पड़ी थी। इसके पश्चात यूएई सरकार ने मंदिर के लिए अल वाथबा में 20,000 स्क्वायर मीटर भूमि उपलब्ध कराई थी। तत्पश्चात जनवरी वर्ष 2019 में इस हिंदू मंदिर को 14 एकड़ अतिरिक्त भूमि आवंटित की गई। 20 अप्रैल वर्ष 2019 को वह दिन आ गया जब Abu dhabi में पहले पारंपरिक हिंदू मंदिर का शिलान्यास हुआ। बता दें कि बोचासन वासी अक्षर पुरुषोत्तम संस्था अर्थात BAPS Swaminarayan संस्था इस मंदिर का निर्माण करवा रही है। यह मंदिर पारंपरिक तौर पर अन्य अक्षरधाम मंदिर जैसा ही होगा तथा यह दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर से थोड़ा छोटा होगा, परंतु न्यू जर्सी के अक्षरधाम के समान होगा। इस मंदिर निर्माण व संरचना की विशेषताओं की जानकारी के लिए बता दें कि इसके निर्माण में कई टन गुलाबी बलुआ पत्थर उत्तरी राजस्थान से Abu dhabi भेजा जाएगा एवं अधिकाधिक तो भेजा भी जा चुका है। बता दें कि राजस्थान के इन पत्थरों में 50 डिग्री सेल्सियस तक के तापमान का सामना करने की क्षमता होती है। मंदिर के निर्माण के लिए यूरोप के संगमरमर का भी उपयोग किया जाएगा। मंदिर की नींव स्टील या लोहे की सामग्री का उपयोग किए बिना और पारंपरिक हिंदू मंदिर वास्तुकला के माध्यम से बनाई गई है। यह मंदिर 16.7 एकड़ में बन रहा है तथा इस मंदिर के निर्माण पर लगभग 45 करोड़ दिरहम खर्च होंगे। भारतीय रुपयों में यह मूल्य लगभग 900 करोड़ रुपए है। बता दें कि मंदिर का बाहरी भाग लगभग 12,250 टन गुलाबी बलुआ पत्थर से तैयार हो रहा है। इसमें लगभग 5000 टन इटालियन कैरारा मार्बल लगेगा। ये पत्थर 50 डिग्री तापमान को भी झेल सकते हैं। यह भी बता दें कि इस मंदिर में भगवान कृष्ण, शिव और अय्यप्पा की मूर्तियां होंगी। अय्यप्पा को भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। यह मंदिर अल वाकबा नामक स्थान पर बन रहा है। यह Abu dhabi से लगभग 30 मिनट की दूरी पर स्थित है। मंदिर में 2000 से अधिक कलाकृतियां तैयार की जा रही हैं। इन्हें साकार करने के लिए 3000 से अधिक श्रमिक और शिल्पकार कार्यरत हैं। इन पत्थरों को तराशने का कार्य विशेष सावधानी से किया जा रहा है। भारत में राजस्थान और गुजरात के स्थानीय कलाकारों ने इन्हें तैयार किया है तथा तैयार करके भारत से भेजा गया है। निर्माण कार्य में खास गुलाबी पत्थर और इटली के मैसेडोनिया का मार्बल प्रयोग में लाया गया है। मंदिर की दीवारों और स्तंभों पर हिंदू महाग्रंथों की तस्वीरें और कहानियां होंगी और अरब देशों की कलाकारी भी देखने को मिलेगी। संस्थान के अनुसार विश्व के अन्य भव्य मंदिरों के प्रकार से ही Abu dhabi का ये मंदिर भी अत्यंत भव्य और मनमोहक होगा।
मंदिर का निर्माण बोचासन वासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था अर्थात BAPS करवा रही है। इस मंदिर की डिजाइन भारत में वर्तमान के अक्षरधाम मंदिर जैसी है। यह और बात है कि यह दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर से आकार में थोड़ा छोटा होगा। बता दें कि मार्च वर्ष 2021 तक UAE में बन रहे इस पहले हिंदू मंदिर की नींव का निर्माण पूरा कर लिया गया था, जो कि एक महत्वपूर्ण पड़ाव था। तत्पश्चात इस हिंदू मंदिर के ढांचे पर काम किया जा रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि इसकी नींव को कंक्रीट से भरा गया है। इसमें लगभग 4,500 क्यूबिक मीटर से अधिक कंक्रीट डाला गया है। मंदिर निर्माण में इको फ्रेंडली तरीके पर जोर दिया गया है। बता दें कि नींव का काम पूरा होने के पश्चात नक्काशीदार पत्थर और मार्बल को ऊपर लगा करके मंदिर को आकार दिया जा रहा है। निर्माण करने वाली संस्था का दावा है कि इस मंदिर की आयु लगभग 1000 वर्ष है, अर्थात 1000 वर्ष तक मंदिर मजबूती से खड़ा रहेगा। भारत के हिंदू महाकाव्यों, धर्म ग्रंथों और प्राचीन कथाओं के दृश्य Abu dhabi में बन रहे पहले हिंदू मंदिर के राजसी पत्थरों के अग्रभाग को सुशोभित करेंगे। इस ऐतिहासिक मंदिर का काम भारतीय हिंदू समुदाय के समर्थन तथा भारत और UAE के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा है तथा इस मंदिर के निर्माण कार्य पूर्ण होने की संभावना वर्ष 2023 तक है। अर्थात 2023 का तारीख तो आपको याद ही होगा, जब अयोध्या का भव्य श्री राम मंदिर भी जनता के दर्शन पूजन के लिए लोकार्पित करने की योजना है। सरल शब्दों में कहें तो सनातन धर्म के वर्तमान काल के स्वर्ण युग का जो क्रम नरेंद्र मोदी जी के भारत का प्रधानमंत्री बनने के पश्चात आरंभ हुआ है, वह भारतवर्ष के साथ ही साथ भारत की सीमा के बाहर मुस्लिम देशों तक जा पहुंचा है। अरब की धरती पर सनातन धर्म का सूर्योदय हो रहा है। यह कहना अनुचित नहीं होगा कि भविष्य में रानी अहिल्याबाई होलकर व आदि गुरु शंकराचार्य के जैसा ही एक नवीन नाम हमें अपने इतिहास में पढ़ने को मिलेगा। वह कौन सा नाम होगा और उस नाम के प्रति आपके क्या विचार हैं, वह आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताएं। मित्रों, यदि आपको वीडियो में दी हुई Abu dhabi के पहले हिंदू मंदिर के निर्माण की विशेष जानकारी पसंद आई हो तो अपने इष्ट देव का नाम कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें एवं यदि कोई सुझाव हो तो वह भी बताएं। इसके अतिरिक्त यदि आप नए दर्शक हैं अथवा अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर हमें कृतज्ञ अवश्य करें। फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम।